गोड इविनिंग ग्लास फिफ्ट दिस इस यूर मैट्स ओनलाइन क्लासे जो हमारा चैप्टर है वो नंबर से रिलेटेड है के लिए आज हम इसे टॉपिक पर डिसकस करेंगे वेरा लास्ट जो आपने पड़ा है अभी तक कांटिंग वन्टू नाइन होती है जो आपकी मतलर सिंगल डिजिट जो कांटिंग होती है वो आपकी आती है वन्स सीरीज में अम्पे नेक्स जो तूडिजिट मिश्यर नंबर यह वो आपके 10 शीरीज में आते हैं 10 to 99, it means 10 series में आगे आपके, 3 digit number, 1, 2, 3, 1, 2, 3, यह आपके आते हैं, 100 series में, 3 digit numbers, next one, 4 digit numbers, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, comes in 1000 series, next one, 5 digit numbers, comes in 10,000, count here, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, यह 5 digit numbers हैं, यह आपके 10,000 को ओलम, clear, ठीक है, एक, आपको supposed कोई number दिया है, कि अब हम इसको कैसे denote करें, कैसे अपना question को solve करें, तो पेटा, 1s को आप O से denote करते हैं, 10s को T से, 100 को H से, and 1000 को TH, next one is 10,000, T, TH, double TH, clear, मैं आपको कहा, 2, 3, 7, 5, 2, write in words, यह, write number name, then what will you do, 2, एक main point, आप जो यह, इस series को solve करते हैं, जब इस sum को solve करते हैं, तो आप right to left move करोगे, not left to right, आप once यहाँ से count नहीं करोगे, आप once यहाँ से count करोगे, clear, ठीक है, 2 के पीछे आपको कोई भी number नहीं है, it means यह अकेला है, तो जो हमारे single digit होता है, वो होता है once, आपने O लिग दिया, then five, five के आगे देखें, आपके पास two है, यानि यह आपका two digit हो गया, इसको आप five को denote करोगे, ट से, tens, clear, इसके बाद आपका है seven, seven के आगे देखें, two digit होगी, seven को include करके आपकी three digit हो जाती है, three digit comes in hundred series, then three, three, after that one, two, three, three numbers हैं उसके बाद, three को include करके आपका हो गया four digit series, it will come in thousand series, last one is two, one, two, three, four, after two, there are four digits, when you will include two, there will be five digits, it means it comes in ten thousand, clear, आप याद रखना अटेंशन है आपको, it is very necessary, आप right to left move करोगे, not left to right, कि लिए, आपने denote कर दिया, once को O से, tens को T से, hundred को H से, thousand को TH, and two is double TH, ten thousand, आप आप राइट डाउन क्या करोगे, अब आप पेर बना लोगे, पेर आपको कैसे बनाने है, देखो, 1000, 1000 का आपका वन पेर, complete, ये दोनो, combine रहेंगे, hundred के साथ, कोई digit hundred से related नहीं है, it means ये, separate ही रहेगा, tens और ones को हमेशा, combine करके बोलते हैं, 11, 12, 13, 14, 55, 72, the tens are ones हमेशा, pair में रहता है, clear, अब आप क्या लिखोगे, जब आप numbers, words में लिखोगे, thousand के आपके 23 हो गया, ठीक है, 23, क्या है इसके पीछे, thousand, thousand, okay, 7 आपका केला था न, separate था न, तो this is 700, 52 is 52, okay, यह अपने inverse लिख लिए, अच्छा अच्छो, अगर आप बैचन्स भूल भी जाते हैं, तो आप एक चीज़ याद रखना है, यहाँ पर 10,000 को आपने combine करा है, same thousand, यह बाद हमारा 10,000 आया है, it means यह thousand once हो गया, और यह 10,000 हमारा 10,000 हो गया, तो हमने इसको pair बना दिया, कभी बूलना मत इस चीज़ हो, ठीक है, 100 हमारा हमेशा अकेला रहता है, 10s और 1s हमेशा कम combine, के लिए 23,752, बैटा, आज का आपका, जो समझाने का काम था हो, वो इतना ही था, आपके online classes में यही class वर्ट था आपका, ठीक है, homework में आपको, आपको कुछ digits ले रही हूँ, कुछ numbers ले रही हूँ, आप इनको same solve करके देखोगे, और मुझे आप यह homework शेर करोगे, WhatsApp के दुरूब आप शेर करना, आप इस काम को करके, मुझे WhatsApp पर शेर कर देना, के लिए हैं, मैं देखूंगे आपने किसने काम करा हैं, किसने नहीं, के लिए, यह आपका homework है, कल आपकी online class आगे तब ही promote होगी, आगे तब ही बढ़ेंगे हैं, जाप आप इस काम को मुझे शेर करके देदोगे, otherwise मैं आगे classes नहीं provide करोगे, पहला आप यह काम करके WhatsApp पर मुझे शेर करोगे, ओके, बाई!